बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम अस्सलाम उलेकुम कैसे हैं आप लोग अमीदा आप सब ठीक होंगे आज हम पना रहे हैं वाइट चिकन वाइट कड़ाई चिकन की तो यह मेरे पास एक किलो चिकन है यह मैंने एक कप दें लिया है एक क्वाटर कप ओएल है आदा कप मैं क्रीम इस्तमाल करूंगी और यह मेरे पास गार्लिक और जिंजर की पेस्ट है कोई एक खाने का चमचा और साथ मैंने चार-पांच ग्रीन चिली जो है वह मैंने चॉप कर ली है और मैं एक लेमन का जूस मैंने निकाल दिया है तो यह मा नमक मैंने लिया है डेर्ड डेर्ड चमची मैंने नमक लिया है एक चाय का चमची काली मिर्च है एक चाय की चमची स्फेर मर्च है एक चाय की चमची जीरा पोडर है और एक चाय की चमची दनिया पोडर है तो यह जिंजर है साबद जो मैं जूलियन स्टाइल में काट लू हो गया है तो मैं अब इसमें चिकन डालती है कि को फ़रा सा बस पकाएंगे जाब इसका कलर से इंजो जाए इसमें मैं साथ ही इसमें के साथ ही मैं अपनी यह पिली और दामल्ट भी डाल देती है कि को उडियुकर चिली को फोरा सब चाते हैं दो ने दो चार मिन्त जब इसका कणकर पेंगो पर दिशों। अब हमसी मैं दाल देती है चाहत ही अब नोगर्ट डालते हैं हमारा योगर्ट चला गया एक कप एक कप योगर्ट चला गया और साथ ही मैं अपनी सारे सीजनी मसाले जो भी डाल देती हूं यह सारे मसाले भी चलेगे अब इसको मिक्स करते हैं अच्छी तरस अब पांच मिनाट इसको पकाएंगे इसका पानी भी हुशक हो जाएगा जो दहीं इसको मीडियम हीट पे बस बोईला ना शुरू हो गया ना तो इसको कबर करके तो अब हम पांच से-दास मिनाट पकाते हैं इसका पानी हुशक हो जाएगा जाए अब इसको कवर कार देते हैं अब इसको मेडिये मेट पर पकाते हैं करें इसको पामी शुकू हो गया और निकला आया है बाइव अब हम इसमें यह अपनी चिलीज डालते हैं साबत चिलीज और लेमन जूस यह हमने एक लेमन का नकाल के रखा हुआ था और साथ ही हम यह अदा कप क्रीम डालते हैं क्रीम डाल दिया हमने क्रीम और इसको अब हम मिक्स कारके तो बस दो मिनट इसको पकाते हैं क्रीम को तो मरा झीर डाड़ी ए दो क्रीम क्रीम मालट जोड़ी तो मिक्रीम को पड़े दो मिनट बास इसको क्रीम को बून मेते हैं इसको काते हैं तो ये रैडी है इसमें हम थोड़ी सी जिंजर जूलियन डाल देते हैं और बाकी जो है वो हम सर्विंग डिश में डालेंगे थोड़ी सी तो ये मरा राडी है इसको बस दो मिनट हम इसको पकाते हैं ढूंड इसको बस्तका अएंगे तो ये रैडी है इसको कवर कर देते हैं ताकि चीनटे ना ले चीनटे उड़ गए है दो मिनिल पकाते हैं यह मेरी वाइट चिकन कड़ी रड़ी है तो मैंने इसको गार्निश कर दिया इसके साथ जिंजर के साथ जुलियन के साथ और साम मैंने रोटी बना ही है साथ में रोटी है और यह चिकन करी है आप इसको चपाती के साथ खाएं नान के साथ खाएं चाबलों के साथ खाएं आपकी अपनी चोईस है तो आप भी बनाएगा और फिर बताएगा कि आपको कैसी लगी तो अमीद है कि आपको अच्छी लगेगी तो आप भी जूर बनाए और बताईएगा फिर कि आपको कैसी लगी है तो फिर इंशाला तला हम मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ अला हाफिज